Good evening students, YouTube channel IndiaOldDays में आपका बहुत बहुत स्वागत। आज आज इस वीडियो में हम पुराणों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखिएगा, मैं आपको याद दिला देना चाहती हूँ कि यदि आपने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकें, ठीक है। तो पढ़ते हैं पुराणों का अर्थ। पुराण का शाब्दिक अर्थ प्राचीन आख्यान होता है। प्रारंभ में इस शब्द का प्रयोग इसी अर्थ में मिलता है। अथर्ववेद में चारों वेदों के बाद पुराण का उल्लेख हुआ है। तो हम लोग वेदों के बारे में पढ़ चुके हैं, अथर्ववेद के बारे में अलग से भी पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो अथर्ववेद में चारों वेदों के बाद पुराण का उल्लेख हुआ है, जो किसी प्राचीन कथा का नहीं अपितु ग्रंथ का बोधक है। उपनिषदों तथा सूत्रों में भी पुराण शब्द का उल्लेख ग्रंथ के रूप में ही है। महाभारत के अध्ययन से पता चलता है कि इसके वर्तमान स्वरूप प्राप्त करने के पूर्व ही पुराण ग्रंथ अस्तित्व में आ चुके थे। महाभारत के वक्ता लोमहर्षण के पुत्र उग्रश्रवा पुराणों के ज्ञाता थे। हरिवंश तथा वायुपुराण के अनेक अंश परस्पर मिलते हैं। लुडर्स का विचार है कि ऋष्यशृंग का जो आख्यान पद्म पुराण में मिलता है वह महाभारत में प्राप्त होने वाले आख्यान से प्राचीनतर है। इस प्रकार पांचवी चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में पुराण ग्रंथ अस्तित्व में आ चुके थे। पुराणों की रचना एक समय की न होकर भिन्न भिन्न कालों में की गई। वर्तमान पुराण प्राचीन नहीं है। इनकी रचना गुप्तकाल के बाद बहुत बाद की नहीं हो सकती। मुख्य पुराण संख्या में अठारह है। मत्स्य, मार्कंडेय, भविष्य, भागवत, ब्रह्मांड, ब्रह्मवैवर्त, ब्रह्म, वामन, वाराह, विष्णु, वायु, अग्नि, नारद, पद्म, लिंग, गरुड़ गरुड़, कूर्म तथा स्कंद। इन्हें महापुराण कहा जाता है। इनके अतिरिक्त अठारह उपपुराण भी हैं। सनत कुमार, नरसिंह, स्कांद, शिवधर्म, आश्चर्य, नारदीय, कापिल, वामन, ओसनस ओसनस, ब्रह्मांड, वारुण, कालिका, माहेश्वर, सांब, सौर, पाराशर, मानीच और भार्गव, ठीक है। ये अठारह पुराण कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं पुराणों की संख्या। तो मुख्य पुराणों संख्या में अठारह हैं। अमरकोश में पुराणों के पांच लक्षण बताए गए हैं। सर्ग अर्थात सृष्टि की उत्पत्ति, प्रतिसर्ग अर्थात प्रलय के बाद सृष्टि की पुनः उत्पत्ति, वंश अर्थात देवताओं और ऋषियों की वंशावली, मनवंतर अर्थात महायुग, वंशानुचरित अर्थात राजकुलों का इतिहास।
किंतु आश्चर्य की बात यह है कि उपयुक्त पुराणों में से किसी में ये पांचों लक्षण प्राप्त नहीं होते हैं। कहीं कहीं उपयुक्त लक्षणों के साथ पांच अन्य लक्षण भी गिनाए गए हैं: वृत्ति, रक्षा, मुक्ति, हेतु तथा उपाश्रय अर्थात ब्रह्म। ऐतिहासिक दृष्टि से वंशानुचरित का विशेष महत्व है। इसके अंतर्गत हम प्राचीन शासकों की वंशावलियां पाते हैं। परीक्षित से लेकर नंदवंश तक का इतिहास हमें मुख्यतया पुराणों से ही ज्ञात होता है। मौर्य, शुंग, सातवाहन, गुप्त आदि राजवंशों का इतिहास भी न्यूनाधिक रूप से पुराणों से जाना जाता है। तो मौर्यों के बारे में, शुंगों के बारे में, सातवाहनों के बारे में हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। पार्टी पार्जिटर ने इनके ऐतिहासिक महत्व की और विद्वानों का ध्यान आकर्षित किया है। पुराणों के आदि संकलनकर्ता महर्षि लोमहर्ष अथवा उनके पुत्र अग्रसर्वा माने जाते हैं। पुराण सरल एवं व्यावहारिक भाषा में लिखे गए जनता के ग्रंथ हैं। इनमें प्राचीन ज्ञान विज्ञान, पशु पक्षी एवं वनस्पति विज्ञान, आयुर्वेद आदि सभी का समावेश मिलता है। इस प्रकार ये ज्ञान के विश्वकोश ही हैं। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने पुराणों के बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे भी हम आपको इसी तरह से अच्छे से इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करते रहेंगे। तो बने रहें YouTube channel India old age से।